हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि नज़ब जो है वो बॉर्डर पार करके फ़ातिमा के घर पे पहुंच चुका है और अभी तक उसके फादर को, फ़ातिमा के फादर काले शाह को नहीं पता है कि नज़ब उसके घर में आ चुका है। और रात में जब कांस्टेबल उनसे पूछने आता है कि आपके घर पे कोई स्मगलर आया है तो वो मना कर देता है। उससे आगे हम आज देखेंगे। You have a guest, said Fatima as she brought him in his tumbler of hot steaming milk next morning. तो अगली सुबह जब फ़ातिमा अपने फादर के लिए, अपने पिता के लिए गर्म भाप निकलता हुआ दूध लेकर के आती है सुबह सुबह, तब वो अपने पिता से कहती है कि एक मेहमान आया है। इट इज़ नज़ब। और वो कौन है? नज़ब है। He stayed the night in the cattle shed. रात्रि में वो पशुओं के बाड़े में रहा। For a moment he was terrified. एक क्षण के लिए तो वो भयभीत हो गया। कौन? काले शाह। क्योंकि काले शाह ने कांस्टेबल को क्या बोला था कि कोई भी स्मगलर उसके घर पे क्या गांव तक में भी नहीं आया है। A smuggler in the house, the police prowling all round, and he did not even know of it. तो वो क्या कहता है, काले शाह सोचता है कि एक स्मगलर जो है उसके घर में है और पुलिस जो है उसे चारों तरफ ढूंढ रही है और उसको उसके बारे में पता तक नहीं है। He his meeting with Najab had been brief. Najab से उसकी मुलाकात थोड़े समय तक हुई। The wretched fellow had brought no tendu leaf. और वो बेचारा अभागा लड़का जो है वो तेंदू की पत्ती भी साथ में नहीं लाया था। First you come unannounced, dragging the police behind you, and then I find you have come with nothing. Trading with you is going to to be a dead loss, son, with the cops on your back and your hands empty. तो काले शाह जो है उसको क्या कहते हैं नज़ब को कि सबसे पहली बात तो तुम बिना बताए आए, अनअनाउंस्ड यानी बिना बताए आ गए हो, और ड्रैगिंग द पुलिस बिहाइंड, और तुम्हारे पीछे पीछे पुलिस भी आई, और फिर जो है तुम अपने साथ लाए कुछ नहीं हो, तो तुम्हारे साथ ट्रेडिंग करना, व्यापार करना है वो कैस कैसा हो, साबित हो रहा है मेरे लिए, डेड लॉस यानी बहुत ही घाटे का सौदा हो रहा है। With the cops on your back and your hands empty, कि पुलिस भी है तुम्हारे पीछे लगी हुई और तुम्हारे हाथों में भी कुछ नहीं है, मतलब लाए भी कुछ नहीं तुम बेचने के लिए, देने के लिए, और पुलिस भी जो है वो भी आ गई। Najab thought that Kale Shah's waist cloth with its black and white checks looked like a chess board. तो नज़ब ने सोचा कि काले शाह का जो वेस्ट क्लोथ, जो कमर के नीचे जो कपड़ा पहना जाता है उसको तहमद कहते हैं, तो वो काले शाह की जो तहमद थी वो कैसी थी, काली और उसके ऊपर काले और सफ़ेद जो है चेक्स बने हुए थे, चौकोर खाने बने हुए थे, और वो खाने जो है नज़ब को कैसे लग रहे थे जैसे कोई शतरंज का बोर्ड है, चेस यानी शतरंज। He would have to make his moves carefully.
तो काले शाह उसको फटकार रहा है, लेकिन उसके दिमाग में क्या चल रहा है कि काले शाह के सामने वो अपना कोई भी अगर कदम उठाएगा तो उसे बहुत ही सावधानी से केयरफुल यानी सावधानी से अपना अगला कदम उठाना होगा। He showed the gold bracelet तो उसने काले शाह को सोने का वो ब्रेसलेट दिखाया। I have come for the cloves चाचा जान। उसने कहा कि चाचा जान, मैं जो है यहाँ लौंग लेने के लिए आया हूँ and I shall pay in gold और मैं जो है आपको उसके बदले में क्या दूँगा? गोल्ड दूँगा, सोना दूँगा। वो ब्रेसलेट कहाँ से लाया था वो? अपनी मदर का ब्रेसलेट था। और वो सोच रहा है कि काले शाह को बिल्कुल भी शक नहीं होना चाहिए कि वो उसकी बेटी को वहाँ लेने के लिए आया है, इसलिए वो उसको कहता है, बहुत ही समझदारी से अगला कदम उठाता है और वो उसको कहता है कि ब्रेसलेट दिखाते हुए कि मैं यहाँ लौंग खरीदने आया हूँ और उसके बदले में मैं आपको गोल्ड दूँगा, सोना दूँगा। The next two days Kale Shah was busy buying cloves and arranging to get Allah Rakha grazed a few miles away by a cowherd. तो अगली दो दिनों तक काले शाह जो है व्यस्त रहा किसमें? लौंग खरीदने में और अल्लाह रखा को कुछ मील दूर तक ग्रे, ग्रेज करवाने में मतलब उसको घास खिलाने के लिए उसने थोड़ा दूर भेजा एक काउहर्ड के साथ में, ग्वाले के साथ में। Otherwise the presence of a strange camel would have a let loose a babble of tongues. नहीं तो क्या होता कि एक अजनबी ऊँट की प्रेजेंस से, उपस्थिति से लोग जो है बकबक करने लगते, तो लोगों की बकबक को बकबक से बचने के लिए उसने उस ऊँट को थोड़ा दूर वो चराने के लिए भेजता था ग्वाले के साथ। Najab slept in the cattle shed. Najab जो है पशुओं के बाड़े में ही रात को सोता था। In the evening and slipped into Fatima's room late night. तो शाम के समय वो वहाँ सोता था और देर रात्रि में वो फातिमा के रूम में, कमरे में चला जाता था। They want me to marry Mahfooz Ali, she told him. तो फातिमा ने नजब से क्या कहा कि वो मुझे चाहते हैं कि मैं महफूज अली से शादी कर लूँ। He is related to us from my mother's family. वो मेरी माँ के परिवार से संबंधित है। The way he stammers, you should hear him. और जिस तरीके से वो हकलाता है, स्टेमर यानी हकलाता है, तुम्हें उसको सुनना चाहिए। Urchins start mimicking him the moment they set eyes on him. तो अर्चिन्स यानी शैतान बच्चे जो है, नोटी जो चिल्ड्रन है, वो क्या करते हैं, उसकी मिमिकिंग या नकल करने लगते हैं। जैसे ही वो उनकी तरह वो बोलना शुरू करता है तो वो उसके ऊपर ध्यान, बच्चे ध्यान रखते हैं उसका, और जैसे ही वो बोलना शुरू करता है तो उसकी नकल उतारना वो शुरू कर देते हैं। It is just a step remove from being hounded like a madman and pelted with stones. तो वो कहती है कि ये तो ऐसा है जैसे कुछ दूर, एक ही कदम की दूरी या कुछ दूरी पे ही आप एक पागल से, पागल का आना आपके पीछे होना और उस पर पत्थर फेंके जाना, तो ऐसा महसूस होता है जैसे उससे आप थोड़े ही दूर हो। मतलब वो उसको लगता है कि महफूज अली से उसका जो रिलेशन है उससे वो जो सही खुद को उसको अच्छा फील नहीं हो रहा था।
Has it never occurred to you to take a ride on Allah Rakha across the Rann? तो नज़ब उससे क्या पूछता है फातिमा से, क्या ऐसा तुम्हें कभी नहीं लगा कि तुम अल्लाह रखा पे सवारी करके इस रन के क्षेत्र को पार कर दो? She had kept silent and silence was the assent. Assent यानी सहमति। तो वो चुप रही इस बात पे। जब नज़ब ने उससे पूछा कि तुम्हारा मन नहीं हुआ कि यहाँ से भाग जाऊँ, कहने का मतलब है भाग जाने का, तो वो चुप रही और उसकी जो चुप्पी थी, साइलेंस थी, वो क्या थी, उसकी सहमति थी, मतलब वो नजब के साथ जाना चाहती थी। It was as simple as that. और ये इतना सरल था, मतलब बिल्कुल आसान था इसको समझना, उसकी चुप्पी को समझना। The first lurch of the camel next evening and they were off. तो अगली जो है, अगली जो शाम थी, तो ऊँट ने जैसे ही वो एकदम से जो ऊँट उठता है उसको लर्च बोलते हैं, तो वो उठा और वो वहाँ से निकल गए। They he had waited with his camel at the outskirts of the village and she had slipped out after her father had started snoring. Snoring यानी खराटे लेना। तो वो जो है उसने उसका इंतज़ार किया गांव के बाहर, आउटस्कर्ट्स यानी गांव की सीमा पे, और वो फातिमा जो है जब उसके पिता खराटे लेने लगे, मतलब गहरी नींद में सो गए, तब वो चुपके से वहाँ से निकली। The moment was too big for them, तो वो क्षण उनके लिए बहुत बड़ा था। And they did not speak, और उन्होंने आपस में बात नहीं की, मतलब उन्होंने वो बोले भी नहीं। It was only in passing that she thought of the village she was leaving for good. केवल मात्र जब वो वहाँ से निकल रहे थे उस गांव को छोड़ करके, तो उस गांव के विचार के बारे में वो सोच, गांव के बारे में विचार कर रही थी जिसको वो हमेशा के लिए छोड़ के जा रही थी। फॉर गुड यानी हमेशा के लिए। As for quitting one country and entering another, she never gave it a thought. एक देश को छोड़कर, एज फॉर जैसा कि एक कंट्री को छोड़कर, पाकिस्तान को छोड़कर वो दूसरी में प्रवेश करने जा रही थी, लेकिन उसके बारे में उसने बिल्कुल भी नहीं सोचा। Where did one have the time for Pakistan and Hindustan when one eloping with one's love and crossing the desert which divided both physically and symbolically the two countries? तो किस इस, इसका मतलब है कि कहाँ किसी के पास समय होता है कि वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बारे में सोचे जब वो अपने प्रेमी के साथ उस रेगिस्तान को पार कर रहा हो, और वो रेगिस्तान जो कि भौतिक रूप से और प्रतीकात्मक रूप से दो देशों को बांटता है। तो वास्तव में जब व्यक्ति अपने प्रेमी के साथ भाग रहा हो तो उसके पास ये समय नहीं होता कि वो सोचे कि पाकिस्तान अलग है, हिंदुस्तान अलग है। तो वास्तव में उस समय वो रेगिस्तान उनके लिए केवल मात्र जो है उनको डिवाइड करने वाला एक भौतिक या प्रतीक है, भौतिक रूप से एक प्रतीक है। For her it meant just a shift in dialect. और उसके लिए, फॉर हर, उसके लिए, किसके लिए, फातिमा के लिए ये केवल मात्र क्या था, भाषा में, उसकी बोली में जो बदलाव था। स्मीयर ऑफ कच्छी एडेड, तो उसमें एक कच्छी का पुट जो है वो जुड़ जाएगा। And a little of Sindhi sand peppered away, और सिंधी का जो पुट है वो हट जाएगा। मतलब अब जो उसकी भाष, बोली में बदलाव होने वाला है, ये बस उसको उससे मतलब था। And the camel lurched and bumped onwards and Najab drove him hard और ऊँट जो है, वो अपने जो जिस तरह से चलता है, उसके लिए लर्च वर्ड आया है, वो ऐसे करके ऊपर नीचे जो होता है, वैसे करके वो आगे बढ़ रहा था, चल रहा था और नजब जो है उसको हाँक रहा था ज़ोर से। By the time they reached Sarbela she was exhausted and fell asleep और जब वो सारबेला पहुँच गए तो वो थक चुकी थी एग्जॉस्टेड यानी थक चुकी थी कौन? फातिमा और वो सो गई। She woke up in the afternoon to find the sky overcast जब दोपहर में वो उठी तो आकाश बादलों से भरा हुआ था। It turned ominous in the evening with depth upon depth of dark edged nimbus gathering at the summons of a storm god तो ये एक अनिष्ट सूचक लग रहा था शाम को जब जो है काले लहर, काले जो है किनारी वाले बादल जो है घटाएँ, निम्बस यानी घटाएँ, काली गहरी घटाएँ जो है एक के ऊपर एक आती जा रही थी। ऐसा लग रहा था कि उन्हें किसने बुलावा भेजा है? स्टॉर्म गॉड यानी देव, इंद्र देवता ने, बारिश के देवता ने। Another night they journeyed facing the wind एक और रात्रि उन्होंने यात्रा की हवा का सामना करते हुए which hurled the sand in their faces और जिसकी वजह से उनके चेहरे पे मिट्टी पड़ रही थी। एज they neared Khavda जब वो खावदा के पास पहुँचे the thunder started rolling and reverberating across the skies तो बिजली की गड़गड़ाहट जो है वो शुरू हो गई और उसकी गूंज जो है आकाश तक पहुँच चुकी थी। Three times during the night Aftab had opened the door thinking his son had come. रात्रि में तीन बार आफ्ताब ने दरवाज़ा खोला, ये सोचते हुए कि उसका बेटा आ गया है। But it was only the wind knocking against the door लेकिन वो क्या थी? केवल हवा थी, जो हवा चल रही थी विंड चल रही थी तेज गति से, उससे वो दरवाज़ा बज रहा था। This time the banging was persistence लेकिन इस बार परसिस्टेंट इस बार परसिस्टेंट यानी लगातार। लेकिन इस बार जो है दरवाज़ा बजाने की जो आवाज़ है वो लगातार आ रही थी। When he unlatched the door unlatched यानी कुंटी खो, खोल करके दरवाज़ा खोलना he found Allah Rakha shying away from a streak of lightning तो उसने देखा कि अल्लाह रखा जो है दूर खड़ा है शर्माते हुए और जैसे ही उस पर जब वो बिजली की जो चमक पड़ी तो उसने देखा कि अल्लाह रखा जो दूर शर्माते हुए खड़ा है। Huge isolated drops of rain were falling huge यानी बड़ी आइसोलेटेड यानी अलग अलग बारिश की बूंदें जो है नीचे पड़ रही थी, गिर रही थी किकिंग अप the dust और उससे धूल जो है ऊपर उठ रही थी। आफ्ताब स्टिल्ड हिमसेल्फ आफ्ताब ने खुद को दृढ़ किया स्टिल्ड यानी दृढ़ किया। He would not allow any relief any expression of joy to show on his face कि वो कोई भी राहत का या खुशी का भाव अपने चेहरे पे नहीं लाएगा। क्योंकि अंदर वो बहुत खुश था मन में, वो फातिमा को लेकर के आ चुका था। Son have you brought anything he asked An edge of iron deliberately introduced into voice deliberately यानी जानबूझकर अपनी आवाज़ में एक लोहे जैसी दृढ़ता लाते हुए उसने आफ्ताब ने अपने बेटे से पूछा, क्या तुम अपने साथ कुछ लाए हो? Yes he replied as he ushered Fatima in तो उसने फातिमा को अंदर अंदर प्रवेश करवाते हुए कहा हाँ। The rain storm down बारिश जो है बहुत तेज़ी से नीचे बरस रही थी and swept away three years of drought और अपने साथ तीन साल का जो सूखा था उसको भी लेकर के गई। मतलब तीन साल का सूखा जो है फातिमा के आने से ही वो ख़त्म हो चुका था।